एक ऐसी वीडियो चाहिए जिसमें सर से लेक्शन हो, जो ओल्ड वाइफ्स बताती हैं कि प्रेग्नेंट। हे गाइज, अगर ये सेम चीज़ें आप भी सोच रही हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पे आई हैं। इस वीडियो के अंदर सर से लेकर पाँव तक जितने भी हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं उन सबको मैंने बताया है और ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, कोशिश करूँगी कि वीडियो आपका चार मिनट के अंदर समेटा जाए। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हे गाइज, मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Primemom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी आप चलिए लाइक कर दीजिए। इस चैनल पे मैं अपनी प्रेगनेंसी की जर्नी को आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। यहाँ बात करते हैं, जब बात ही है सर से लेके पाँव तक तो सर से शुरू करते हैं। सर में सबसे पहले हमारे हेयर्स आते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान बालों का चमकना, मजबूत होना, खूबसूरत होना, ये एक कह सकते हैं कि सभी महिलाओं के साथ होती है, क्योंकि हार्मोन्स में ऐसे बदलाव होते हैं एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन में कि आपके बाल जो है ना वो टूटना बंद हो जाते हैं और वो शाइनिंग करने लगते हैं। आप एक अच्छी डाइट भी लेते हो, बैलेंस डाइट, जिस वजह से। अब अगेन बात करते हैं चेहरे के ऊपर। चेहरे के ग्लो के ऊपर अगर बात की जाए तो ऐसा ओल्ड वाइफ्स बताती हैं कि चेहरा जो चमकना होता है, किसी किसी महिला के फेस पे ग्लो आती है, किसी का डल सा चेहरा दिखता है। ये डिपेंड करता है आप खुद को कैसा दिखाना चाहती हैं और आपकी डाइट कैसी है। अब अगेन बात करते हैं इस चीज़ के ऊपर, गले में जलन की समस्या होना, ये खासकर उन्हीं महिलाओं को होती है सबसे ज़्यादा जो अपने डाइट को अच्छे तरीके से नहीं लेती हैं। डाइट अगर आप सही ढंग से लोगे तो बच्चे तक कंप्लीट मात्रा में न्यूट्रिशन ज़रूर पहुंचेगी जितना आप खा रही हैं। ऐसा डॉक्टर्स बताते हैं कि एक प्रेग्नेंट लेडी को एक दिन के अंदर छः बार खाना खाना चाहिए। आमतौर पे महिलाएं तीन बार खाती हैं। सुबह में ब्रेकफास्ट किया, दोपहर में अपना लंच किया, रात को डिनर किया, काम खत्म। ऐसे नहीं होता है। प्रेगनेंसी में आप जो भी डाइट ले रही हैं ना, वो छोटा-छोटा डाइट करके छः पार्ट में लीजिए, जिससे बच्चे तक सही मात्रा में सही समय पे चीज़ें पहुंचेंगी। जो आपका खाया हुआ चीज़ जो भी है वो बिल्कुल परफेक्ट वर्क करेगा। अब अगेन बात करते हैं इस चीज़ के ऊपर, पेट में दर्द होना या कह सकते हैं पेट फूलना, गैस होना, या फिर आगे चल के ये तो शुरुआती दिनों में होती है, और आगे चल के बात करते हैं आठवें नौवें महीने में बार बार वॉमिटिंग आना, ये लगभग सभी महिलाओं के साथ होती है चीज़ें। अब अगेन बात करते हैं पैरों में दर्द की समस्या, कमर में दर्द रहना, ये बच्चे का वेट कैरी करने के कारण ही आपको इन हिस्सों में दर्द और भारीपन होती है। अब बात करते हैं खुजली की। खुजली कहाँ कहाँ होती है एक महिला को प्रेगनेंसी के अंदर? पैरों में, पैर के कह सकते हैं तलवे के पास, वहाँ भी, या फिर जहाँ आप पायल पहनते हो उस हिस्से में भी खुजली होना, या फिर पेट पे भी स्ट्रेस मार्क्स आ जाता है, बहुत खुजलियाँ करती हैं। गर्दन में खुजली होना, कुछ महिलाओं के बाल में भी खुजली होना, जिस अंग से दूध आप पिलाओगे अपने बच्चे को उसमें भी खुजली होना, एक कालापन, एक डार्कनेस, एक हेवीनेस रहना।
थोड़ी सूजन महसूस होना, भारीपन महसूस होना, एक दर्द रहना, ये सब कॉमन सी चीज़ें और लगभग सभी महिलाओं के साथ होती है। आई थिंक गाइज इस वीडियो के अंदर सर से लेके पाँव तक पूरी चीज़ों को मैंने डिस्कस किया। अगेन uh, इस सेम टॉपिक पे मैंने जब वीडियो किया था तो कुछ मेरी सब्सक्राइबर ने मुझे थैंक यू बोला था इस चीज़ के लिए कि कुछ जो बदलाव हैं वो उनमें हो रही थी, उन बदलाव को लेकर उन्हें कहीं ना कहीं डर लग रहा था कि ये ठीक तो है, कहीं इस, इस चीज़ के लिए हमें डॉक्टर के पास तो नहीं जाना चाहिए। गाइस इस वीडियो के अंदर मैंने जितने भी लक्षण बताए वो लक्षण उनमें से एक, दो, तीन या दस के दस आपको अगर मैच हो रहे हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी का साइन है, ये सभी महिलाओं के साथ होती है, इसके लिए आप डॉक्टर के पास नहीं जाइए। लेकिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स है जैसे कि पेट में तेज़ तेज़ दर्द है, आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, और बुखार है दो तीन दिन से आप बेड पे लेटे हो, ऐसी सिचुएशन में, या फिर ब्लीडिंग आ रही है, ये सारे जो चुनिंदा कारण होते हैं ना, इस टाइम में ज़रूर डॉक्टर से मिला जाता है। Thanks for watching guys, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।